दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूँ। आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं टॉप 27 संविधान के महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि परीक्षाओं में 100% पूछे जाएंगे। आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। 27 में से आपका स्कोर क्या रहता है पूरी वीडियो को देखने के बाद में एंड में जाके बताना है, ठीक है। आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, ये वीडियो सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है और डेली दोपहर में 2 बजे वीडियो आती है। दोस्तों, भारतीय संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं, ये आपके लिए टेस्ट क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का आंसर वीडियो के दौरान ही बता दिया जाएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, सर्वोच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा हीरा लाल जे कानिया, यानी कि पहले क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। दूसरा क्वेश्चन है, राज्यसभा को कब भंग किया जा सकता है? मेरे प्यारे दोस्तों, राज्यसभा को कभी भी भंग नहीं किया जा सकता, तो कभी नहीं इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, यानी कि D is the right answer. तीसरा क्वेश्चन है, भारतीय संसद के कितने अंग होते हैं? कई बार इस क्वेश्चन को कवर करा चुका हूँ, ठीक है। ये क्वेश्चन SSC से लेके Railway या पुलिस के एग्जाम में कई बार आ चुका है। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा, अ, भारतीय संसद के कितने अंग होते हैं, तो 3 होते हैं दोस्तों, यानी कि B is the right answer. Question number 4 है, भारतीय संसद के गठन का प्रावधान किस अनुच्छेद में किया गया है? राइट आंसर रहेगा अनुच्छेद 79 में, यानी कि बी राइट आंसर। किस राज्य की लोकसभा सीटें सबसे ज़्यादा हैं? दोस्तों राइट आंसर रहेगा उत्तर प्रदेश की, यानी कि D is the right answer. प्यारे दोस्तों, दिवाली ऑफर चल रहा है जिसमें पाँच सौ रुपये वाली PDF मात्र डेढ़ सौ रुपये में पूरी लाइफ टाइम के लिए आप ले सकते हैं, जिसके, अ, अंदर आपको सारे सब्जेक्ट मिलेंगे बिल्कुल Topic Wise. तो आपको कुछ भी अलग से PDF या बुक लेके पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, केवल मास्टर PDF पढ़ लेना। चाहे आप SSC के किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, Railway का एग्ज़ाम है, पुलिस का कोई एग्ज़ाम है, Delhi Police है, कोई भी, तो आप इस PDF से कंप्लीट पूरा कोर्स कवर कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सअप नंबर भी है, इस नंबर पे अगर आप हमें ये वाला स्क्रीनशॉट भेजते हैं इस स्लाइड का, तो हम समझेंगे कि आपको ये PDF लेनी है, तो आपको लिंक भेज दिया जाएगा, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक अवेलेबल है, वहाँ से भी परचेज कर सकते हैं आप इस PDF को। व्हाट्सअप नंबर हर एक साइड में यहाँ पर लिखा हुआ मिल जाएगा। छठा क्वेश्चन है, लोकसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किससे संबोधित करता है? तो राइट आंसर रहेगा लोकसभा उपाध्यक्ष को। छठे क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। लोक लेखा समिति में कितने सदस्य होते हैं?
दोस्तों लोक लेखा समिति में कितने सदस्य होते हैं? तो राइट आंसर इज 22, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा सातवें क्वेश्चन का सही उत्तर। तो यह आपको याद रखना है। आठवां क्वेश्चन है, भारत की नागरिकता कितने तरीकों से प्राप्त की जा सकती है? राइट आंसर रहेगा पाँच तरीकों से दोस्तों, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। नौवां क्वेश्चन है, राज्यों से लोकसभा में कुल सदस्यों की संख्या कितनी है? केवल राज्यों से पूछा है दोस्तों मैंने, तो राइट आंसर बताइएगा क्या रहेगा। सही उत्तर रहेगा 530, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा। देखिए दसवां क्वेश्चन है, जनता का सदन को लोकसभा नाम किस वर्ष दिया गया था? सेशन अच्छा लगे तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर देना। और दोस्तों हर एक सब्जेक्ट की मैंने अलग से प्लेलिस्ट बनाई है, जिन सभी प्लेलिस्ट के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं, वहाँ से आप सारी वीडियोस देख सकते हैं। और आप यूट्यूब पर भी सर्च कर सकते हैं Only Top Study, और जो भी सब्जेक्ट देखना चाहते हैं उसका नाम ऐड कर देना, सारी वीडियोस मिल जाएंगी आपको। दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा 1954, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा दसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, भारतीय संविधान की किस अनुसूची में राज्यों के नाम और उनके क्षेत्रों का उल्लेख किया गया है? ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा प्रथम अनुसूची, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा ग्यारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये आपको याद रखना है। बारहवां क्वेश्चन है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय की पहली महिला न्यायाधीश कौन थी? दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही उत्तर है फातिमा बीवी, मीरा साहिब फातिमा बीवी इनका पूरा नाम है, तो ये भी आप लोग नोट कर सकते हैं। तो C is the right answer. Question number thirteen है, भारत का प्रधानमंत्री बनने की न्यूनतम आयु क्या होगी यदि वह राज्यसभा का सदस्य है तो? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? तो देखिए सही उत्तर रहेगा तीस वर्ष, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, प्रधानमंत्री को उनके पद की गोपनीयता की शपथ कौन दिलवाता है? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर रहेगा राष्ट्रपति दिलवाता है दोस्तों, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है?
तो राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल मेरे प्यारे दोस्तों कितने वर्ष का होता है? सही उत्तर है छः वर्ष का, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का सही उत्तर। सोलहवां क्वेश्चन है, भारत में संसद की व्यवस्था किस देश के संविधान से ली गई है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा ब्रिटेन के संविधान से, यानी कि C is the right answer. ठीक है भाई। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, प्रथम लोकसभा के विपक्ष का नेता कौन था? राइट आंसर रहेगा ए के गोपाल, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एटीन है, लोकसभा के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? दोस्तों राइट आंसर रहेगा एम ए अयंगर, यानी कि अट्ठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, राज्यसभा में राष्ट्रपति के द्वारा कितने सदस्य मनोनीत किए जाते हैं? क्वेश्चन नंबर उन्नीस का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही, बारह सदस्य दोस्तों, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा ए राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारत में कानूनों को बनाता है? बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा राष्ट्रपति और संसद के दोनों सदन। ठीक है, राइट आंसर इज सी। देखिए जो बिल होता है पास होता है दोनों आ, सदनों में, ठीक है, लोकसभा और राज्यसभा में, फिर वो जाता है राष्ट्रपति के पास, राष्ट्रपति के जब सिग्नेचर हो जाते हैं तो तभी कोई बिल एक कानून बनता है। तो राइट आंसर सी रहेगा इस क्वेश्चन का सही उत्तर। इक्कीसवां क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया किस देश से ली गई है? राइट आंसर रहेगा दोस्तों अमेरिका से, यानी कि इक्कीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा अनुच्छेद 51 के ए में, यानी कि बाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ये आपको याद रखना है। तेईसवां क्वेश्चन है, संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे?
तेईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा वेनेगल नरसिंह राव, यानी कि तेईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, संघ लोक सेवा आयोग के कार्यों का उल्लेख किस अनुच्छेद के अंतर्गत है? तो चौबीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? अनुच्छेद 320, यानी कि चौबीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। पच्चीसवां क्वेश्चन है, भारत में एकल नागरिकता की अवधारणा कहाँ से ली गई है? तो देखिए भारत में एकल नागरिकता की अवधारणा कहाँ से ली गई है? पच्चीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ब्रिटेन, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का सही उत्तर। कोई व्यक्ति कारखाना अथवा खदानों में काम नहीं कर सकता है यदि उसकी आयु अधिक नहीं है। तो कितने आ, साल से अधिक नहीं है दोस्तों, ये आंसर बताइएगा। <clears throat> बिल्कुल चौदह वर्ष से अधिक नहीं है, तो राइट आंसर इज डी. ठीक है, कोई भी बच्चा मतलब चौदह साल की उम्र से कम है तो वो कारखानों में काम नहीं कर सकता है। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं? राइट आंसर रहेगा दोस्तों बारह अनुसूचियां हैं, यानी कि सत्ताईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा। देखिए ये थे आपके सत्ताईस क्वेश्चन आंसर्स, इनमें से कितने सही किए हैं आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में बताइएगा। भारतीय संसद के कितने अंग होते हैं, ये आपके लिए टेस्ट क्वेश्चन है जिसका आंसर सभी को पता होगा क्योंकि वीडियो के दौरान ही मैंने इस क्वेश्चन को कवर कराया था। तो फटाफट आंसर बताइएगा। साथ ही साथ अगर आपको डेली करंट अफेयर की PDF लेनी है तो Only Top Study App को Download कर लीजिए, फाइव स्टार की रेटिंग करिएगा। उसके बाद में आपको यहाँ से डेली करंट अफेयर की PDF मिलना स्टार्ट हो जाएगी। दिवाली ऑफर में दोस्तों मास्टर PDF आपको मिल जाएगी आ, मात्र डेढ़ सौ रुपये में, ठीक है, ओनली वन फिफ्टी रुपीज़ में ऑल सब्जेक्ट की PDF मिलेगी पूरी लाइफ टाइम के लिए। अगर आप हमें ये स्क्रीनशॉट लेके हमारे व्हाट्सअप नंबर पे भेज देंगे तो हम समझेंगे कि आप PDF लेना चाहते हैं, तो तुरंत ही आपको लिंक भेज दिया जाएगा मास्टर PDF का। आप उस लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके PDF ले पाएंगे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दोस्तों मास्टर PDF का लिंक अवेलेबल है, वहां से भी परचेज कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखें अपना।